रूठे हुए जगदा नंसी की फिर वापसी हुई राज़त में आते के साथ हुआ धमा का छात्र राज़त प्रदेश अध्यक्ष की हुई फिर बदल और अब तेज प्रदाप हुए नाराज। तेज प्रदाप यादव लाक छुपाए पर कुछ तो चल रहा है लालू परिवार में आठ अगस्त को तेज प्रदाप यादव ने खुले मंच से जगदा नंसींग को जलील कर दिया था जुसके बाद 12 दिनों से जगदा नं राज़त कार्याले नहीं जा रहे थे लेकिन इस ड्रामे का अंत वही हुआ जो पहले से होताया है तेज प्रताप के हाथों जलील होकर रूटने वाले जगदा नंसींग आज फिर मान गये तेजस्वी से मुलाकात की और फिर से राज़त कार्याले पहुँच गये दरसल जगदा नंसींग को कुछ ऐसा मिला जिसनी उनकी सो मुझको बदल दी जी हां वह है चातर राज़त के प्रदेश अध्यक्ष आकाश यादव को पड़ से हटा दिया गया है और उनकी जगा नए प्रदेश अध्यक्ष बने है गगन कुमार अप तेज प्रताप यादव अपने चहीते अध्यक्ष के पड़ से हटाए जाने को लेकर लाल पीले हो गए और ट्वीट कर उन्होंने अकाश यादव को चातर राज़त के पड़ से हटाए जाने पर नाराज़गे जाहिर करते हुए ट्वीट किया जिसमें उन्होंने राज़त के सम्विदान को ही गलत बता दिया वहीं चात्र राजद के प्रदेश अध्यक्ष में हुई फेर बदल पर तीजस्वी आदव ने क्या बयान दिया सुनिए प्रदेश कर या लिगा इस उमार में जग्दा बाबु जो है पाटी के लिए समय दे रहे हैं आते जाते रहते हैं दोचाती नहीं आया तो बवाल की सब्सक्राइब बदूसरी बात यह प्रदेश अध्यक्ष के हातों में होता है कि कौन प्रकोष्ट का कौन संगठन का जिम् उनको निद्रे लेने का स्वतंत्र रूप से उनको अधिकार भी है और उनसे अनुभावी मैक्ती कौन है पर जग्दा नंसिंग का कहना है कि सर छातर राज़त का जो प्रदेश अध्यक्ष है उसका पद बहुत दिनों से खाली था पर अकास जादव तो इस विशे में जग्दा बाबू ही बहतर बता सकते इसमें तो हमकी हमारा कोई है नहीं लेकिन क्याते जसी जी आप एक पार समझ जाईए मेरा कोई इंटर्फेरेट्स हैं इस मामले में जग्दा बाबू स्वतंत्र हैं प्रदेश के संगठन के क्या फेड़ बदल कर दी हैं क्या विश्तार करना हैं किसको रखना हैं कैसे पार्टी को आगे बढ़ाना है यह प्रदेश अध्यक्स का काम है बहतर होगा अगर किसी चीज को लेके अगर आप लोग सवाल पूछ रहें तो इसमें हम बहतर जबाब नहीं दे पाई नहीं रिच्टा बहतर जबाब पार्टी का